What is ECMAScript? तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि ECMAScript क्या है और जब आप Javascript सीख रहे होते हो न तो बहुत बार ये नाम पीच में आता है और जितने भी डेवलबर होते है न उनको बहुत confusion हो जाता है तो हमें पहले समझना है कि ECMAScript क्या है ताकि आप JavaScript अच्छे सीख पाओ और आप JavaScript में code कर पाओ और कभी भी कोई ECMAScript नाम यूज़ कर रहा है तो आपको confusion ना हो तो किस-किस तरह के नाम आपको confuse करने वाले हैं ECMAScript के बहुत सारे version है कुछ total 13 versions है तो इस तरह के नाम आपको दिखने को मिलेंगे ECMAScript 6, ES6, ES2015, ECMAScript 2023, ES13, ES12, ES11, ES10 और अलग-लग version ये तो versions है ठीक है ये आपको version सुनने को मिलेंगे ये जो है वो year है ठीक है ये है ES2015 ये भी year है तो actual में ES6 2015 में आये था तो कभी-कभी उसको ES2015 बोल देते हैं कभी कोई ES6 बोल देता है कभी कोई उसको पूरा ES ECMAScript 6 बोल देता है कभी कोई बोलेगा ECMAScript 2015 इतना confusion ये लोग create कर देते हैं कि जो JavaScript developer होते हैं तो वो सोचते हैं कि यार ये क्या है तो इसको एक बार clear कर लेते हैं अच्छे से ताकि आपसे कोई भी पूछे या interview में भी अगर पूछा जाए तो आप अच्छे से बता पाओ तो इसको समझने के लिए हमें कुछ 30 years back जाना पड़ेगा 30 साल पहले ठीक है 30 years back जाना पड़ेगा 1995 में तो 1995 में Netscape नाम की एक company थी ठीक है यह इतना पॉपलर हुआ बिकाज अफ दिस लेंगवेज यह ब्राउजर भी पॉपलर हुआ और काफी सारे लोग जावस्क्रिप्ट को यूज भी करने लग गए थे लेकिन मार्केट में बहुत सारे ब्राउजर थे जो अपनी अलग-अलग स्क्रिप्ट को यूज करते थे फॉर एक्जामपल 1996 में इंटरनेट एक्स्प्लोजर आया इंटरनेट एक्स्प्लोरर जो माइक्रोसॉफ्ट का था वो लोग js क्रिप्ट यूज करते थे तो अगर आप एक डेवलपर हो ठीक है अगर आप एक वेबसाइट बनाना चाहते हो आप चाहते हो कि वो नेटस्केप में भी चले वो इंटरनेट एक्स्प्लोरर में भी चले और भी कोई ब्राउजर में चले तो आप चाहोगे कि सारे ब्राउजर एक लेंग्वेज को फॉलो करें या फिर एक कोई standard follow करे ताकि आप code लिखो तो सारे browser में वो चल जाए तो ये problem काफी बड़ी problem थी तो इसके लिए एक solution निकाला गया कि ACMA International नाम की एक company थी ये company क्या करती है ये company standards बनाती है standard मतलब for example अगर आज के time आपको एक keyboard बनाना है ठीक है और आप चाते हो आपका keyboard हर कोई user use करें और हर कोई operating system में चले और किसी भी user या किसी भी system को problem ना हो तो आप एक standard follow करोगे कि इसमें space bar होना चाहिए एक enter होना चाहिए या जो ये numbers हैं ये किसी order में होना चाहिए जैसे standard होता है security कि इस तरीके से keyboard में वो लिखे जाते हैं इस तरीके से आपके buttons होने चाहिए उसी तरीके से ECMA ने क्या किया ECMA ने एक standard बनाया ठीक है कि ये ये rules होने चाहिए ये ये features होने चाहिए एक standard इसले बनाया ताकि इतना confusion ना हो और सारे लोग इस standard को follow करें ताकि अगर एक developer website बनाता है तो multiple browser उसे support करें और हर किसी के लिए बेटर है ये बहुत बड़ी problem थी जो solve करी गई एक standard बना के तो जब इस standard बनाया तो इसका नाम हो गया ECMA script ठीक है अब होता गया ECMA script के total 13 version है मतलब standard update होता रहता है हर साल या हर दो साल में वो कुछ कुछ अपडेट करते हैं कि ये feature और होना चाहिए ये ये rule होने चाहिए कुछ कुछ rules regulation अपडेट करते हैं तो version 2022 में आये था कोई बोलेगा yes 2022 को year जोड़ देगा कोई इसको पूरा लिख देगा ECMA script 13 कोई क्या करेगा इसको अगेन पूरा लिख देगा ECMA script और यहां 2022 लिख देगा और जावस्क्रिप्ट developer confused हो जाते हैं कि यह सब हो क्या रहा है अब जावस्क्रिप्ट क्या है वह मैं आपको बताता हूं और वह ECMA script से कैसे different है तो ECMA script हमारा एक standard है ठीक है ECMA script हमारा एक standard है जिसके अंदर rules बताएं फीचर बताएं जो इस language में होने चाहिए तो अब कोई भी बंदा जैसे मैंने आपको keyword का example दिया कोई भी अगर कोई नई language बनाता है तो उसके अंदर यह standard follow होने चाहिए ठीक है तो जावा स्क्रिप्ट इसका implementation है ECMA script को use करके जावा स्क्रिप्ट को implement करा गया है और ऐसा नहीं है कि जावा स्क्रिप्ट को ही ECMA script को use करके implement करा गया है और भी languages है जो ECMA script standard के ऊपर बनी है जैसे की J script जैसे की action script और आज के time अगर आप कोई नई language बनाना चाहते हो जावा स्क्रिप्ट को competition देना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको यह ECMA script पहले पढ़ोगे कि इसमें क्या-क्या rules regulation है फिर अपनी new language आप बनाओगे तो अगर आपसे इंटर्वी में पूछा जाता है कि what is ECMA script तो आप बोलोगे ECMA script एक standard है जो ECMA international company ने बनाया वो company standards वगेरा ही बनाती है और javascript is a implementation of ECMA script और आप additional information और दे सकते हैं interviewer को कि javascript अकेली language नहीं है जिसने जो की ECMA script का implementation है और भी languages हैं जैसे JS script और action script और अगर आपसे पूछे कि यह ES 13 क्या है ES 6 क्या है तो आप बता सकते हो ECMA script के वर्जन है अगर कोई पूछे ES 2022 क्या है तो जो वर्जन 2022 में आया था हम उसको refer करने के लिए ES 2022 बोलते हैं झाल झाल